लेकिन अभी जल्दी में मुझे पता पड़ा कि एक मचली जो है इस पे एक तरफ अल्ला लिखा हुआ है और एक तरफ मुहम्मद लिखा हुआ है लाखों में लग रही मचली की कीमत बुलन शेहर की मचली बनी चर्चा का विशे मचली के उपर एक तरफ अल्ला तो दूसरी तरफ महम्मद लिखा हुआ है नाम बुलन शेहर में एक मचली चर्चा का विशे बनी हुई है दावा किया जा रहा है कि इस मचली के उपर एक तरफ अल्ला तो दूसरी तरफ महम्मद लिखा हुआ है मचली हिंदू व्यापारी के एक्वेरियम में पल रही है इस मचली को देखने के लिए हजारों की भीड उमड रही है ड्राइकिंग का व्यवसाय करने वाले अंकुर ने बताया कि मचली आसकर प्रजाती की है उन्होंने दस साल पहले खरीदी थी जैसे जैसे मचली बड़ी होती गई वैसे वैसे उस पर निशान आते गए उन्हें उर्दू पढ़नी नहीं आती है उनके यहां काम करने वाले कारिगर ने मचली को देखा और उन्हें बताया कि इस मचली पर एक तरफ अल्ला और दूसरी तरफ महम्मद लिखा हुआ है अंकुर को विश्वास नहीं हुआ उन्होंने दो तिन उर्दू के जानकारों को बुलाया सबने यही बताया उसके बाद खबर आपकी तरह पूरे शहर में फैल गई मचली को खरीदने के लिए लोग लाखों की कीमत लगा रहे हैं लेकिन अंकुर ने से बेशने से इंकार कर दिया आपकी इस खबर पर क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शियर करें बैर आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर जरूरी अपडेट आप तक पहुँचती रहे